साथियों, भारत एक सम्विधानिक लोक्सांत्रिक प्रग्परा है, राजनितिक दलों का अपना एक एहम महत्व है, और राजनितिक दल भी हमारी सम्विधान की भावनाओं को जन जन तक पहुंचाने का एक प्रमुख माज़्यम है, लेकिन सम्विधान की भावना को भी चोड़ पहुंची है, सम्विधान के एक एक धारा को भी चोड़ पहुंची है, जब राजनितिक दल अपने आप में अपना लोक्तांत्रिक केरेक्टर खो देते हैं, जो दल स्वयम लोक्तांत्रिक केरेक्टर खो चुके हो, वो लोक्तांत्र की रक्षा कैसे कर सकते हैं? आज देश में कश्वीर से कन्या कुमारी, हिंदुस्तान के हर कोने में जाईए, भारत एक ऐसे संकट की तरफ बढ़ रहा है, जो समिधान को समर्पित लोगों के लिए चिंता का विशय हैं, लोक्तंत्र के पती आस्था रखने वालों के लिए चिंता का विशय हैं, और वो हैं, पारिवारिक पार्टी यहां। राजनितिक दल पार्टी फॉर्द फैमिली, पार्टी बाइद फैमिली, अब आगे कहने की जोरोत मुझे नहीं लगती है। कश्मिर से कुन्या कमारी हरी राजनितिक दलों की तरफ देखिए। यह लोक्तंत्र की भावना के खिलाफ है। संवेधान हमें जो कहता है उसके विप्रिद है। और जब मैं यह कहता हूँ, कि पारिवारिक पार्टियां इसका मतलब मैं यह नहीं करता हूँ। एक परिवार मैं से एक से अधिक लोग राजनिती में ना आए। जी नहीं। योग्यता के अधार पर जनता के आशिरवात से किसी परिवार से एक से अधिक लोग राजनिती में जाएं। इससे पार्टि परिवारवादी नहीं बन जाती है। लेकिन जो पार्टी पीडी दर पीडी एकी परिवार चलाता रहे पार्टी की सारी विवस्ता परिवारों के पास रहे वो लोग तंत्रा स्वस्त लोग तंत्रा के लिए सबसे बड़ा संकट होता है और आज समिधान के दीवस पर समिधान में विश्वास करने वाले समिधान को समर्पित बहुत आगरे करूँगा कि देश में एक जागरूक तोलानी की आवश्यक्ता है जपान में एक प्रियोग हुआ था जपान में देखा गया कि कुछ ही पुलिटिकल फैमिली ही वबस्ता में चल रहे हैं तो किसे ने बिड़ा उठाया था तो वो नागरियों को तयार करेंगे और पुलिटिकल फैमिली के बहार के लोग निर्ड़ाय प्रक्रिया में कैसे आएं और बड़ी सप्रता को पुलिट तीस चाली साल लगे लेकिन करना पड़ा लोग तंत्र को सम्रिप्द करने के लिए हमें भी हमारे देश में ऐसी चीजों की और जाने की आवशकता है चिन्ता करने की आवशकता है देश वासियों को जगाने की आवश्या है उसी प्रकार से हमारे यहां ब्रस्टाचार क्या हमारा समिधान ब्रस्टाचार को अनुमति देता है कानून है नियम है सब है लेकिन चिंता तब होती है कि जब न्याए पालिकाने स्वयम ने इसी को अगर ब्रस्टाचार के लिए गोशित कर दिया हो ब्रस्टाचार के लिए सजा हो चुकी हो लेकिन राजनितिक स्वार्थ के कारण उसका भी महिमा मन्न चलता रहे ब्रस्टाचार को नजरंदाज करके सिद्ध होई हकीकों तके बावजुद भी जब राजनितिक लाब के लिए सारी मर्यादाओं को तोड़कर लोकलाज को तोड़कर उनके साथ बैठना उठना शुरू हो जाता है तो देश के नव जवान के मन में लगता है कि अगर इस प्रकार से राजनितिक के खेतर में नेत्रुत्व करने वाले लोग ब्रस्टाचार में डूबे वो लोगों की प्रान प्रतिश्चा कर रहे हैं मतलब उनको भी वो मिलता रास्ता मिल जाता है कि प्रस्टाचार के रास्ते पर चलना बुरा नहीं है दो-चार साल के बाद लोग स्विकार कर लेते हैं कि हमें ऐसी समाज बवस्ता खड़ी करनी है क्या समाज के अंदर हाँ ब्रस्टाचार के कारण को अगर गुना सलसित हो चुका है तो को सुधरने के लिए मोका भी आ जाए लेकिन सारवजनिक जीवन में प्रतिष्ठा देने की जो स्परधा चल पड़ी है यह मैं समगता हूँ अपने आप में नए लोगों को लूटने के रास्तों पर जाने के लिए मजबूर करती है और इसलिए हमें इससे चिंतित होने की ज़रुत है यह आज आजी के 55 साल है यह अम्रत काल है हमने अब तक आजाजी के 55 साल दर्मियान देश जिस स्थिति से गुज्रा था अंग्रेज भारत के नागरीकों के अधिकारों को कुचलने पर लगे हुए थे और उसके कारण हिंदुस्तान के नागरीकों को उसके अधिकार मिले इसके लिए लड़ना बहुत स्वाभाविक था और जरूर भी था मात्मा गांदी समय हर कोई भारत के नागरीतों को, उनके अधिकार मिलें, इसलिए वो लड़ते रहें, यह बहुत स्वाभावित है, लेकिन यह भी सही है, कि मात्मा गांदे ने आजहादी के अंदोलन में भी, अधिकारों के लिए लड़ते लड़ते भी, देश को करतब्वे के लिए, तयार कर करने के लिए लगातार कोशिश की थी। उन्होंने भारत के नागरीकों में उस बीज को बोने की लगातार कोशिश की थी कि सफाई करो, प्राउड शिक्षा करो, नारी सम्मान करो, नारी को एमपावर करो, खादी पेनो, श्वदेशी का विचार, आत्मे दिर्वर भारत का विचार कर्तम्यों की तरफ मात्मा गांदी लगातार देश को तैयार करते लाई लेकिन आजादी के बाद मात्मा गांदी नहीं जो कर्तब्य के बीज बोये थे वहाँ जहाती के बाद बटबुछ बन जाने चाहिए थे लेकिन दुर्भांगे से शासन विवस्ता ऐसी बनी कि उसने अधिकार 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 के ही बाते करके लोगों को एक ऐसी विवस्ता में रखा कि हम है तो आपके अधिकार पूरे होंगे अच्छा होता देश आजात होने के बाद कर्तब के परबल दिया गया होता तो अधिकारों के अपने आप रक्षा होती